बिल्कुल खिले खिले से veg fried rice की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। Welcome back to Flavours of Nidhi Kitchen. इस पतीले में ढाई ग्लास मैंने पानी लिया है। तेज पत्ता, चक्रफूल और नमक डाल दीजिए। जब ये पानी अच्छे से बॉईल हो जाए तो आप इसमें एक कप चावल डाल दीजिए। इस चावल को मैंने आधे घंटे के लिए भिगो के रखा था। अब आप इसे उबलने दीजिए मीडियम फ्लेम पे। तब तक पनीर को कट कर लेते हैं छोटे-छोटे पीसेस में। ये चावल थोड़ा अभी उबल रहा है, आपको 80-90% ही कुक करना है। इस पनीर में हम डाल देंगे हल्दी, लाल मिर्च, अजवाइन और इसे मिक्स कर लेंगे। तब तक हमारा चावल भी बन चुका रहेगा। आपको इसे छन्नी में छान लेना है, इसके पानी को ड्रेन कर देना है। आप चेक कर सकते हैं चावल बस इतना ही कुक होना चाहिए, बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है। अब आप इसको पंखे के नीचे रख दीजिए। एक कढ़ाई में तेल ले लेते हैं, उसमें प्याज, जीरा और हरी मिर्च को फ्राई कर लेते हैं गोल्डन होने तक। इसी में हम ये पनीर डाल देंगे और इसे भी फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर मैंने बारीक कटा हुआ गाजर लिया है, बीन्स। आप चाहें तो अपनी और भी कोई मनपसंद सब्जी डाल सकते हैं। और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे ताकि ये गाजर थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और बीन्स भी। इसमें नमक डाल दीजिए और डाल देते हैं शिमला मिर्च, सोया सॉस और चावल डाल दीजिए। बस मीडियम फ्लेम पे आपको दो से तीन मिनट के लिए इसे मिक्स कर लेना है। हल्के हाथों से ही मिलाइएगा ताकि ये चावल टूट ना जाए। तो लीजिए बनके तैयार हो गया बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल ये veg fried rice. तो आप इसे घर में ज़रूर बनाइएगा। और मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो लाइक का बटन प्रेस कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं ऐसे ही recipes के साथ।